7,8,000 रुपे की spelling क्या होती है और 7,8,000 रुपे को check पर लिखने का सई तरीका क्या होता है यह हम आज इस फीडियो में सीखेंगे 7,8,000 रुपे को English में हम 7,8,000 रुपीज कहते हैं और अगर हम account पे check देना चाते हैं नीचे आप लिखेंगे 7,8,000 रुपीज और इसके spelling होती है और उसके नीचे 7,8,000 रुपे मातर लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि आप Hindi या English किसी एक पाशा में ही चेक परें और right and side में जो box दिया हुआ है उसमें 7,8,000 रुपे को अंको में लिखना है जिसके लिखने का तरीका है 7,08 फिर 3 बार आपको 0 लगानी है और नीचे जहां आपका नाम लिखा है माउस नाम से उपर आपको अपने signature करने होते हैं ऐसे ही और वीडियोस देखते रहने के लिए हमारी चैनल को सिब्सक्राइब करें अगर आपको हमारा प्रयास पसंद आया है तो हमारी वीडियोस को लाइक करें आपके लाइक हमारे लिए बहुत माइने रखते हैं